हेलो एवरीवन, मैं प्रिंस आप लोगों का welcome करता हूँ। आज हम लोग बात करेंगे Linked List के code practice के ऊपर। बेसिकली हम लोग एक क्वेश्चन लेंगे, ठीक है, एंड उस क्वेश्चन को सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। क्वेश्चन क्या है, काफ़ी फेमस क्वेश्चन है कि हम लोग को Linked List का मिडिल एलिमेंट फाइंड करना है। सर तो इसमें पत, इतना सोचने वाला क्या बात है, Linked List का जो साइज होगा उसको बाई टू करो एंड फाइंड कर लो। तो पहले देखो मिडिल एलिमेंट कहने का क्या मतलब है कि मान लो एग्जांपल है one two three four five, तो उसका मिडिल एलिमेंट थ्री है। अब मान लो यहाँ पे अगर इवन नंबर का एलिमेंट हुआ, even number of times element हुआ one two three four five six, तो दो एलिमेंट मिडिल है थ्री और फोर, बट हम लोग फोर को कंसिडर करेंगे, मतलब कि नेक्स्ट वाला, ठीक है। अब ऐसा क्यों, तो कोई ऐसा मतलब ये नहीं कोई भिड़ जाना मेरे से सर हम लोग थ्री क्यों नहीं कर रहे हैं, थ्री भी कर सकते हो, बट क्वेश्चन में आपको स्पेसिफाई किया हुआ रहेगा। जब भी आप कहीं इंटरव्यू पे जाइएगा तो आप ये चीज़ पूछ सकते हैं, और ऐसे उतना ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्वेश्चन में साफ साफ लिखा हुआ रहेगा कि आप नेक्स्ट वाले को कंसिडर करो एज ए मिडिल एलिमेंट, अगर आपके पास इवन नंबर ऑफ काउंट की वैल्यू अगर तो इवन नंबर ऑफ टाइम्स है, ठीक है, मतलब जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो इवन है, ठीक है। तो चलो कोड समझते हैं कि कोड क्या है, तो आओ देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे तो देखो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने आ, उससे पहले Linked List बना रखा था, एक फंक्शन बनाया जो कि प्रिंट करता है क्या, जो भी Linked List हम लोगों ने बनाया है। अब मैंने इतना सारा यहाँ कचरा फैलाया, अब ये क्या है पहले से रन करा के देखते हैं, ठीक है। बेसिकली ये कुछ नहीं है, ये Linked List है, Linked List है जिसमें कि टोटल नौ एलिमेंट है, ठीक है। और ये नौ एलिमेंट मैंने बनाए हैं एज ए डेटा सेट। अब इस डेटा सेट को हम लोग अप्लाई करेंगे, ठीक है। अब अप्लाई कैसे करेंगे और देखते हैं। ये सारा डेटा ना आपको लिखना नहीं पड़ेगा, जब भी आप कहीं कॉम्पिटिटिव जगह पे जब क्वेश्चंस कीजिएगा तो आपको सिर्फ एक हेडर दिया जाएगा। देखो जब मैंने यहाँ पे प्रिंट लिस्ट बनाया तो मैंने सिर्फ एक हेडर पास किया और उसके अकॉर्डिंग वो सब कुछ प्रिंट कर दिया। यहाँ पे मैंने देखा प्रिंट लिस्ट हेड, ठीक है। हेड क्या करता है, उसके अंदर पूरी की पूरी Linked List का इन्फॉर्मेशन रहता है। हमें ना Linked List का साइज पता है, ना उसमें ये पता है किस तरह का एलिमेंट स्टोर है, बस पता है कि हेड पता है। अब उसके अकॉर्डिंग हम लोग सारा डेटा को फाइंड करेंगे और फेच करेंगे। अगर Linked List का मतलब भी तो यही था कि भैया साइज का रिस्ट्रिक्शन ना आए, जितना मन उतना एलिमेंट स्टोर कर सके, इसलिए हम लोगों को सिर्फ हेड पता है। अब मान लो सर बोल दिया कि काउंट निकालो कि टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितना है, तो सर यहाँ पे हम लोग ने लिखा है नौ। नहीं, मान लो ये हम लोग को नहीं पता, ये जो इतना मैंने ब्लू बॉक्स करके रखा है, मान लो ये हम लोग को नहीं पता है, मैंने इसे टेस्टिंग के लिए आपको समझाने के लिए एक बना के पहले से डमी डेटा तैयार किया है, और जगह आपको डमी डेटा नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ एक हेडर दिया जाएगा और उसके अकॉर्डिंग आपको क्वेरी फेच करनी होगी।
I hope यहाँ तक क्लियर। तो चलो सर हम लोग निकालते हैं काउंट की वैल्यू कि total number of link list में एलिमेंट कितने हैं। तो हम लोग इसी फंक्शन में कुछ मॉडिफाई करते हैं। मॉडिफाई क्या करते हैं, अब देखो हम लोग ये वाला कोड ये वाला कोड क्या है बेसिकली, ये प्रिंट करा रहा है Linked List के सारे एलिमेंट को। It means कि वो Linked List के सारे एलिमेंट को टच कर रहा है, तो क्यों ना उस अकॉर्डिंग उस बार हम लोग काउंट भी कर लें। तो एक int C O U N T count नाम का वेरिएबल बनाते हैं इस नोड के अंदर, एंड यहाँ पे करते हैं काउंट की वैल्यू प्लस प्लस, एंड जब ये चीज़ प्रिंट करा दे तो उसके बाद हम लोग चाहेंगे कि वॉइड रिटर्न भी कर दे C out number of element in link list is, ठीक है, एंड यहाँ पे आ जाएगा काउंट, सॉरी काउंट एंड, ठीक है। अब देखो ये मैंने क्या किया, ये वाला कोड तो जितने भी नंबर ऑफ जो वही एलिमेंट थे उनको प्रिंट कराने के लिए कर रहे थे, तो आखिर हर एक एलिमेंट तक तो हम लोग जा ही रहे थे ना, is it. तो हम लोग क्या किए, यहाँ पे काउंट का वेरिएबल बना लिए जो कि काउंट कर लेगा कि कितना जगह हम लोग यहाँ पे प्रिंट करा रहे हैं या कौन कौन सी वैल्यू प्रिंट करा रहे हैं। अगर ये तो फैच करना ही हर एक एलिमेंट को, उस समय हम लोग काउंट काउंट नाम का एक वेरिएबल को भी इंक्रीमेंट करते जा रहे हैं ताकि हमें पता चल जाए कि टोटल नंबर ऑफ काउंट कितना है। तो इसे प्रिंट करा के देखो तो आंसर मिल जाएगा, ये रहा number of element in link list is nine because now element print किया एग्जैक्टली, क्योंकि प्रिंट लिस्ट का मतलब ही है नौ एलिमेंट प्रिंट करना था, इस फंक्शन का काम ही यही था। बट हमने एक्स्ट्रा फीचर ऐड कर दिया काउंट नाम का, जो कि बता दिया कि कितना बार हम लोग प्रिंट कराएं। बेसिकली जितना बार प्रिंट कराएंगे it means कि उतना नंबर ऑफ एलिमेंट है, तो सिंपल काउंट की वैल्यू आ गई, इससे पता चल गया कि नंबर ऑफ एलिमेंट कितना है। अब मान लो सर काउंट की वैल्यू पता चली गई है, तो काउंट की वैल्यू कितनी आई, नाइन आई, तो इसके जो पता चल गया कि मिडिल एलिमेंट कौन सा होगा, फाइव, मिडिल एलिमेंट फाइव होगा। हम लोग चाह रहे हैं, अब उससे तुम लोग पांचवा एलिमेंट फाइंड कर लेना, हम लोग चाह रहे हैं कि पांच एलिमेंट प्रिंट कराओ, स्टार्टिंग के पांच एलिमेंट Linked List के प्रिंट कराओ। तो फॉर इंट आई बराबर zero, i less than five, i plus plus, ठीक है, पांच बार लूप चलेगा, पांच एलिमेंट प्रिंट कराना है तो। अब यहाँ एक छोटा सा काम करते हैं, स्टार्ट नाम का एक वेरिएबल बनाते हैं, सॉरी नोड स्टार्ट नाम का एक वेरिएबल बनाते हैं जो कि पॉइंटर वेरिएबल है, क्या हो रहा है, S T A R T, ठीक है, और इसमें डाल दिए हेड। अब हेड एक नोड तरह का पॉइंटर वेरिएबल है जो कि एड्रेस स्टोर किया हुआ है, हम लोग स्टार्ट मान लिए। अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि स्टार्ट के सी आउट कर देते हैं, सॉरी सी आउट स्टार्ट का जो डेटा है, ठीक है, एंड एंडल और स्टार्ट की वैल्यू कर देते हैं नेक्स्ट। अब ये काम कब तक होगा? अब स्टार्ट में हेड डाल दिया, अब हेड का डेटा स्टोर मतलब स्टार्ट का डेटा प्रिंट करा दिया, अब फिर हेड की वैल्यू नेक्स्ट कर दी, ठीक है। I hope ये समझ में आ रहा होगा। ये जब हम लोग हेड में भी कर सकते थे, ठीक है, हेड, बट जो भी एक मेन जो डेटा दिया रहता है ना, जो की दिया रहता है, हम लोग उसे डिस्टर्ब नहीं करते हैं ज़्यादातर। अब हेड का इस्तेमाल कर सकते थे, बट हम लोग सोचे कि नहीं, हेड का इस्तेमाल नहीं करते हैं, स्टार्ट का इस्तेमाल करते हैं। स्टार्ट एक टेम्प्रेरी टाइप का वेरिएबल बना लिया, स्टार्ट में हेड डाल दिया, अब स्टार्ट में डेटा प्रिंट करा दिया, स्टार्ट की वैल्यू आगे शिफ्ट कर दी। और ये काम कब तक चलेगा? पाँच बार, क्योंकि हमें पाँच एलिमेंट प्रिंट कराना है। तो प्रिंट करा के देखो क्या आता है, यस पाँच एक तीन माइनस ये रहा स्टार्टिंग के पाँच एलिमेंट, पाँच एक माइनस तीन ग्यारह और दस, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको क्लियर हुआ होगा। अब सर हम लोगों को मान लो मिडिल एलिमेंट फाइंड करना था, तो हम लोग क्या किए, पहले तो ये लूप चलाएं, मान लो लूप चलाएं, फिर काउंट की वैल्यू निकालें, काउंट की वैल्यू पता चल गई। और मान लो काउंट की वैल्यू है नाइन, तो नाइन बाई टू किए तो फाइव आया, ठीक है, आता फोर, बट पांच एलिमेंट, यहाँ पांचवा एलिमेंट की बात कर रहे हैं, तो भैया फिर पांचवा एलिमेंट तक के लिए लूप चलाओ, तो फिर पांचवा एलिमेंट पता चलेगा। तो कुल मिला के काम ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो ये काम हम लोग नहीं चाहते, हम लोग चाहते हैं सर कुछ लॉजिक बढ़ाते हैं इस पर। अब इसके लिए आपको एक कंसेप्ट समझना पड़ेगा। कंसेप्ट क्या है देखो, अब ये एक बहुत अच्छा डायग्राम दिख रहा है। अब इसमें पांच एलिमेंट है एक Linked List में, one two three four five, ठीक है। हम लोग टू पॉइंटर कंसेप्ट खेलेंगे। पहला पॉइंटर है, अब देखो राइट साइड में मैंने इसको अरेंज करना भूल गया, राइट साइड में अपर साइड में कॉर्नर में देखो एक स्लो पॉइंटर है, एक फास्ट पॉइंटर है, और दोनों पॉइंटर हेड, पहले हम लोग दोनों पॉइंटर में दोनों नोड तरह का पॉइंटर होगा, ठीक है, दोनों पॉइंटर में हम लोग हेड रखेंगे, ठीक है। स्लो पॉइंटर एक की एक का स्पीड से आगे बढ़ेगा और फास्ट पॉइंटर दो की स्पीड से आगे बढ़ेगा। अब आगे बढ़ने का मतलब क्या है सब समझ में आएगा, पहले बातें सुन लो। फास्ट पॉइंटर और कंडीशन क्या चेक करेंगे आगे बढ़ने के लिए, जब फास्ट पॉइंटर कहीं नल तो नहीं और फास्ट पॉइंटर का नेक्स्ट में कहीं नल तो नहीं, दोनों साथ में चेक करेंगे। सर क्या बकवास की है कुछ समझ में नहीं आया, बट ये डायग्राम एक बार मोटा मोटा समझ लो। स्लो पॉइंटर, फास्ट पॉइंटर, दो पॉइंटर का यूज़ करेंगे और मिडिल एलिमेंट फाइंड करेंगे। कैसे करेंगे देखते हैं। मान लो एक Linked List है जो कुछ नहीं पॉइंट कर रहा, एक खाली हेड है, तो मैंने बताया कि स्लो पॉइंटर और फास्ट पॉइंटर में क्या रखा हुआ है, हेड, ठीक है। स्लो पॉइंटर और फास्ट पॉइंटर हम लोगों ने हेड रख दिया। अब हेड रखने के बाद अब सर यहाँ तो कोई एलिमेंट को पॉइंट कर ही नहीं रहा है, तो इसका तो कोई मिडिल एलिमेंट आने का चांस ही नहीं है। अब कंडीशन क्या चेक करना है कि फास्ट पॉइंटर में कहीं नल तो नहीं, एग्जैक्टली हेड, फास्ट पॉइंटर में क्या रखा हुआ है, हेड, और हेड क्या है यहाँ पे नल, तो भैया कंडीशन फेल, कोई भी मिडिल एलिमेंट नहीं मिलेगा।
अब मान लो कि पहला एक ही Linked List है, Linked List में एक ही एलिमेंट है, ठीक है। तो भैया अब हेड किसको पॉइंट कर रहा है, फास्ट पॉइंटर किसको पॉइंट कर रहा है, अभी हेड को। अब फास्ट पॉइंटर में कहीं नल है, कंडीशन देखो राइट साइड मैंने कंडीशन रखी है, दो कंडीशन है। फास्ट पॉइंटर कहीं नल तो पॉइंट नल को फास्ट पॉइंटर में सॉरी फास्ट पॉइंटर में कहीं नल तो नहीं, तो हाँ यहाँ पे नल तो नहीं है, कुछ ना कुछ तो पॉइंट कर रहा है। अब फास्ट पॉइंटर का जो नेक्स्ट वेरिएबल है उसमें कहीं नल तो नहीं, एग्जैक्टली फास्ट पॉइंटर का नेक्स्ट वेरिएबल तो नल है, because ये कोई दूसरा एलिमेंट को पॉइंट कर ही नहीं रहा है। देखो यहाँ पे ना बहुत लोगों को प्रॉब्लम आ रही होगी जो मैं कह रहा हूँ मेरे वर्डिंग्स में, उन्हें प्रॉब्लम इसलिए आ रही होगी कि उन्होंने मेरा स्टार्टिंग का लेक्चर नहीं देखा। यार Linked List के पहले स्टार्टिंग में मेरे कंसेप्ट समझ जाओ, फिर मक्खन की तरह चीज़ निकलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला, ठीक है। तो ऑब्वियसली सिंगल एलिमेंट है तो कोई मिडिल एलिमेंट आने का बात ही नहीं, तो कंडीशन फेल हो गया। नाउ अब दो एलिमेंट है, तो क्या फास्ट पॉइंटर नल को पॉइंट कर रहा है? नहीं जी। फास्ट पॉइंटर का जो नेक्स्ट है क्या वो नल को पॉइंट कर रहा है? नहीं, तो कंडीशन सेटिस्फाई। अब देखो मैंने क्या कहा है, स्लो पॉइंटर एक की तेज़ी से बढ़ेगा और फास्ट पॉइंटर दो की तेज़ी से बढ़ेगा। तो मैंने ब्लैक वाले को एक बढ़ाया और लाल वाले को दो बढ़ाया, ठीक है। अब कंडीशन क्या चेक करेगा, फिर से ये कंडीशन चेक करेंगे, तो फास्ट पॉइंटर यहाँ नल को पॉइंट कर रहा है, तो जो ब्लैक वाला बचा, ब्लैक वाला जिसको पॉइंट कर रहा होगा वो मिडिल एलिमेंट है, ठीक है, टू। ऑब्वियसली यहाँ पे कॉमन सेंस लगाओ, मिडिल एलिमेंट टू होगा, होना चाहिए कुछ नहीं, बट बीच वाला का एक प्लस वन हम लोग मिडिल एलिमेंट चेक कर रहे हैं। I hope ये समझ में आया होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब पांच एलिमेंट की बात की जाए तो पहला फास्ट पॉइंटर नल को पॉइंट कर रहा है, नहीं। फास्ट पॉइंटर का नेक्स्ट नल को पॉइंट कर रहा है, नहीं। तो पहले वाले को एक बढ़ाएंगे और दूसरे वाले को दो की तेज़ी से बढ़ाएंगे, ठीक है। फिर वही कंडीशन, पहले वाले को एक की तेज़ी से और दूसरे वाले को दो की तेज़ी से, ठीक है। ये चीज़ देखो समझो क्या हो रहा है, पहले वाले को एक की तेज़ी से, दूसरे वाले को दो की तेज़ी से, ठीक है। अब देखो अब फिर कंडीशन लगाएंगे, फास्ट पॉइंटर का नल को पॉइंट कर रहा है, नहीं, लेकिन फास्ट पॉइंटर का जो नेक्स्ट है वो नल को पॉइंट कर रहा है, कंडीशन स्टॉप। ब्लैक वाला किसको पॉइंट कर रहा है, थ्री को, तो थ्री आंसर, ठीक है, मिडिल एलिमेंट। ये कंडीशन अब देखो कॉमन सेंस लगाओ ना, ये पता है कर क्या रहा हूँ मैं, एक को दो गुना तेज़ी से बढ़ा रहा हूँ और एक को उसी स्पीड से चलने दे रहा हूँ, ठीक है। तो ऑब्वियसली दो, अगर मिडिल एलिमेंट फाइंड करना है तो दो गुना तेज़ी से जल्दी जल्दी पहुँच जाएगा एंड तक, और पहला वाला एक एक करके पहुँचेगा, जब तक वो एंड पहुँचेगा तब तक वो बीच में पहुँच जाएगा, जब तक फास्ट पॉइंटर एंड पे पहुँचेगा तब तक स्लो पॉइंटर उसके मिडिल में होगा, because वो उसके दो गुना तेज़ी से बढ़ रहा है, ठीक है। अब मान लो सर चार एलिमेंट होता तो भैया यहाँ कंडीशन सेटिस्फाई करो, फास्ट पॉइंटर नल को पॉइंट कर रहा है, नहीं। फास्ट पॉइंटर का जो नेक्स्ट है वो नल को पॉइंट कर रहा है, नहीं, तो भैया आगे बढ़ाओ। फिर कंडीशन क्या पॉइंट कर रहा है, नहीं, तो भैया आगे बढ़ाओ, ठीक। अब ये समझा, देखो यहाँ पे क्या है, पॉइंट नहीं कर रहा तो भैया आगे बढ़ाओ। फिर यहाँ पे क्या नल को पॉइंट कर रहा है तो स्टॉप हो जाएगा, थर्ड यहाँ पे आंसर आ गया। अब इसको कोड करके देखते हैं, ठीक है। अब ये कोड में क्या कह रहा है, तो हम लोग को बेसिकली इसको क्या करते हैं, एज it is रहने देते हैं, ठीक है, कमेंट कर देते हैं। हम लोग फंक्शन बनाते हैं। फंक्शन क्या बनाते हैं, वॉइड, ठीक है, वॉइड नाम का फंक्शन बनाया। अब हम लोग चाहते हैं कि प्रिंट कराए मिडिल एलिमेंट, अरे यार नाम कुछ भी दे दो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। और इसमें पॉइंट हम लोग पास करेंगे एक हेड, जो कि हम लोग को सिर्फ हेड पता होता है, ये याद रखना, हम लोग को सिर्फ और सिर्फ हेड पता होगा और कुछ नहीं पता होगा। हम लोग एक नोड तरह का बनाएंगे, दो पॉइंटर। देखो यार जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है ना, उनका बस एक ही रीज़न है, बेसिक हिला हुआ है। बेसिक हिला हुआ है तो भैया पहला लेक्चर वो प्रीफर करो, पहला लेक्चर प्रीफर नहीं करोगे कुछ नहीं समझ में आएगा, सब हवा में क्रॉस होगा। सॉरी, यहाँ पे मुझे पास करना चाहिए हेड, ठीक है। तो ये चीज़ समझो यार कि पहला लेक्चर समझो, क्योंकि बेसिक क्लियर रखोगे ना सब समझ में आएगा, कोई टफ नहीं है, सब पॉइंटर का खेल है यहाँ पे। अब देखो मैंने क्या दिमाग लगाया, स्लो पॉइंटर दो पॉइंटर खेल गया। पहले वाले कंसेप्ट में क्या था कि पहले एक ही पॉइंटर हम लोग पहले पूरा जीरो से लेके एन तक फाइंड कर रहे हैं एलिमेंट कितना है, फिर एलिमेंट को बाई टू कर रहे हैं, फिर पता कर रहे हैं कि मिडिल एलिमेंट कौन सा होगा। यहाँ पे दो पॉइंटर खेल गए, एक ही बार में पूरा खेला निपट जाएगा, ठीक है। अब हम लोग चेक करेंगे इफ़ कहीं जो हेड है जो हेड है वो नल को तो पॉइंट नहीं कर रहा, ये चीज़ चेक करना पड़ेगा। कहीं खाली एलिमेंट तो नहीं है, जो पहला केस मैंने बताया था, तो फिर बात ही ख़त्म, फिर तो कुछ मिडिल एलिमेंट निकलेगा ही नहीं, क्योंकि कोई ना कोई एक एलिमेंट तो होना चाहिए मिडिल एलिमेंट फाइंड करने के लिए। अब हम लोग काम करेंगे वाइल, ठीक है। वाइल के बाद क्या चेक करेंगे कि जो फास्ट पॉइंटर है, सॉरी जो फास्ट पॉइंटर है क्या वो नल तो नहीं, नहीं है। कहीं जो फास्ट पॉइंटर है क्या उसका जो नेक्स्ट एलिमेंट है वो नल तो नहीं, नहीं भैया वो भी नल नहीं है। तब क्या करेंगे, जो फास्ट पॉइंटर में उसको दो बढ़ा देंगे, फास्ट पॉइंटर में नेक्स्ट का नेक्स्ट आ जाएगा, ठीक है। और जो स्लो पॉइंटर है उसमें क्या आ जाएगा, बस नेक्स्ट, that's it. अब ये जैसे आ गया तो हम लोग को फिर ये जहाँ ब्रेक लूप करेगा वहाँ हम लोग फाइंड कर देंगे C out middle sorry middle element is. अब मिडिल एलिमेंट कौन सा है, कौन सा होगा, जहाँ पे फास्ट पॉइंट सॉरी जहाँ पे स्लो पॉइंटर आएगा, ठीक है। क्योंकि फास्ट पॉइंटर तो एंड पे पहुंच जाएगा, लेकिन स्लो पॉइंटर तब तक बीच में पहुंच जाएगा, मतलब हाँ बीच मिडिल में पहुंच जाएगा, ठीक है। अब इस प्रिंट एलिमेंट को हम लोग प्रिंट करा के देखते हैं कि प्रिंट Middle element and head, that's it, ठीक है। अब लोग प्रिंट कराएं, अब देखते हैं मिडिल एलिमेंट क्या आता है। Middle element is error. अब एरर क्यों आया, अब देखो यहाँ पे हम लोग एक चीज़ देखते हैं कि node star head, okay, fast null, fast pointer कहीं नेक्स्ट का नल तो नहीं, एंड फास्ट पॉइंटर को नेक्स्ट रिप्लेस करना है slow pointer, and node star head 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 head, okay. Pointer नहीं प्रिंट कराना है, हम लोग को चाहते हैं कि यहाँ पे डेटा प्रिंट हो, ठीक है। अब डेटा प्रिंट हुआ, अब हम लोग रन करा के देखते हैं कि रन कराने के बाद क्या आ रहा है। Now ten, middle element ten है because five one minus three eleven और टेन से ये रहा, ठीक है। I hope ये चीज़ समझ में आया होगा। बस समझने वाला कंसेप्ट यहाँ पे ये था कि एक पॉइंटर को दोगुना तेज़ी से बढ़ा रहे हैं और दूसरे को सिंगल स्पीड से बढ़ा रहे हैं, ठीक है। बस ये समझने वाला दे रही है। यहाँ पे डेटा प्रिंट करा दिए कि भैया स्लो पॉइंटर किस डेटा को पॉइंट कर रहा है, तो टेन को पॉइंट कर रहा है, मिडिल एलिमेंट ये है। I hope कि आपको वीडियो समझ में आया कि कहने का कंसेप्ट क्या था। अब इस कंसेप्ट को आप कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं। एंड uh, एक रिक्वेस्ट था कि जैसे कि मैंने Facebook पे अपना चैनल का पेज बनाया है Hello World के नाम से, मैं चाहता हूँ आप लोग प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए अपने अपने, ताकि पता है आप लोग, अगर आप लोग के लाइक करने से अगर मेरा कुछ फ़ायदा होता है तो प्लीज़ आप लोग यहाँ पे सपोर्ट कर सकते हैं मुझे। आप दोस्तों के साथ शेयर दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं एंड पोस्ट को भी लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। एंड uh, अच्छा लगा तो वीडियो को भी लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगर आप नए हैं चैनल में। कमेंट करके बताइए अगर कोई डाउट आ रहा है तब, ठीक है। लेकिन Facebook वाले पेज को जो लाइक कर दीजिएगा, जो लिंक है मैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, ठीक है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।